omshanti. सोलह फरवरी के ईश्वर में आप सबका स्वागत है। परमात्मा से शक्ति लेकर के हर परिस्थिति को सॉल्व करना, इसके बारे में आज परमात्मा कहते हैं अपने ही शब्दों में, बाप से शक्ति लेकर, बाप मतलब परमपिता परमात्मा, हम आत्माओं का बाप, शक्ति लेकर हर परिस्थिति को हल करने वाले साक्षी दृष्टा भवा। और हम भक्ति में क्या करते थे? प्रभु हमारी प्रॉब्लम ठीक कर दो, भगवान मेरा ये प्रॉब्लम ठीक कर दो, भगवान मेरे को इससे हल दिखा दो, भगवान मेरा रास्ता क्लियर कर दो। परमात्मा कहते हैं अब तुम्हें ज्ञान मिल गया है तो आत्मा समझ करके मुझे याद करो, मुझसे प्रकाश लो, शक्ति लो, स्वमान में रहो। मैं सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, मैं महान आत्मा हूँ, पुरुष आत्मा हूँ, समझदार आत्मा हूँ, विवेकशील आत्मा हूँ, ज्ञानी तो आत्मा हूँ, समझदार आत्मा हूँ, और साथ ही साथ मैं आत्मा हर परिस्थिति को विघ्न विनाशक बन करके हर विघ्न को पार कर लेती हूँ। तो मैं गणेश स्वरूप आत्मा भी हूँ। तो परमात्मा कहते हैं बाप से शक्ति लेकर हर परिस्थिति को हल करने वाले साक्षी दृष्टा भवा। बाप, आप बच्चे जानते हो कि अति के बाद ही अंत होना है। किसी भी चीज़ का एक्सट्रीमिटी, कोई भी सिचुएशन हो आपकी लाइफ में, चाहे दुनिया के ड्रामा की सिचुएशन हो, चाहे अपने खुद के पर्सनल ड्रामा की सिचुएशन हो, उसमें भी जब तक अति नहीं आती तब तक अंत नहीं होता है। तो हर प्रकार की हलचल अति में होगी, परिवार में भी खिटखिट होगी, है ना। तो अति जब होगी तो क्या होगा? हर प्रकार की हलचल अति में होगी, परिवार में भी खिटखिट होगी, क्योंकि संस्कार नहीं मिलेंगे, कोई ज्ञान में चल रहे हैं, कोई ज्ञान में नहीं चल रहे हैं। मन में भी अनेक उलझने आएंगी, क्या करें, कैसे करें, अब क्या होगा। धन भी नीचे ऊपर होगा। परमात्मा ने क्या दिया है? ऐसे नहीं कि स्मूथ चलता रहेगा, बिल्कुल। कुछ हलचल आई, कोविड आया, सबका सब नीचे गया, है ना। इंडस्ट्रीज भी नीचे गई, स्टॉक मार्केट भी नीचे गई, बिजनेस भी फेल हुए, जॉब्स भी चली गई। लेकिन जो बाप के साथी हैं, सच्चे हैं, उनका जवाबदार बाप है। तो परमात्मा कहते हैं अगर वो हलचल में तुम भी अगर हिल गए तो फिर मैं जवाबदार नहीं हूँ, लेकिन अगर तुम अडिग रहे, अचल अडोल रहे, तो फिर मैं जवाबदार हूँ। ऐसे समय पर मन बाप की तरफ हो तो निर्णय शक्ति से सब पार कर लेंगे। अगर हलचल में आ गए, अपना खुद का मनमत यूज़ करना शुरू कर दिया या परमत शुरू कर दिया, अरे तुम ऐसे कर दो उसके साथ में, तुमने ऐसा किया, उसने ऐसा बोला, तुम भी ऐसा कर दो, ये होगी परमत। एक होगी मनमत, मैं दिखाता हूँ मैं कौन हूँ, ये जानते नहीं, वो अपने अंदर के अभिमान से आती है। और दूसरा होता है परमपिता परमात्मा, इस सिचुएशन में मैं क्या करूँ, तो आपसे शक्ति लूँ और फिर सोचूं क्लियरली और फिर निर्णय लूँ। उसमें टाइम लगता है क्लैरिटी आने में, क्योंकि अंदर एक द्वंद्व चलता है। औरों की बातें, अपने मन की बातें, जो कि अभिमान का फाउंडेशन वाली होती हैं, दिखा देंगे उसको, समझा देंगे उसको, वो समझता क्या है, ये सब कुछ अभिमान। अगर ऐसे संकल्प आ रहे हैं उनको साइड करिए, ये व्यर्थ है, इम्प्योर है, नेगेटिव है। और अगर दूसरों की बातें कान में गूंजती हैं, तुम भी कर देना, तुम भी दिखा देना उसको, तो वो भी व्यर्थ है, वो भी तरीका नहीं है। तो परमात्मा से फिर गाइडेंस लेने के लिए इस कचड़े को हटाना पड़ेगा, इन वीड्स को हटाना पड़ेगा, इन व्यर्थ जंगली पौधों को हटाना पड़ेगा संकल्प रूपी, ताकि परमात्मा हमें सही संकल्प दे पाए। ऐसे समय पर मन बाप की तरफ़ हो तो निर्णय शक्ति से सब पार कर लेंगे। साक्षी दृष्टा हो जाओ, डिटैच होकर के देखो। साक्षी दृष्टा मतलब कि ये मेरी सिचुएशन नहीं है, ये सपोज किसी और की अगर ऐसी सिचुएशन हो तो उसको क्या करना चाहिए, अगर कोई और सिचुएशन में होता तो उसे क्या करना चाहिए। ये करने से हम डिटैच हो जाते हैं, साक्षी दृष्टा हो जाते हैं। तो बाप की शक्ति से हर परिस्थिति को सहज हल कर लेंगे। तो बाप की शक्ति से हर परिस्थिति को सहज हल कर लेंगे। omshanti.